Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel sarkarijobbyrakesh पर। दोस्तों आज एक और नई जॉब की नोटिफिकेशन लेकर हाजिर हो चुका हूं। वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आप देख सके हर एक सरकारी नौकरी की ताज़ा अपडेट सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आज का जो नोटिफिकेशन आया वो दिल्ली पुलिस की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके अंदर एज लिमिट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, आवेदन की प्रक्रिया क्या है, ये पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के ऊपर शुरू से लेकर लास्ट तक। फ्रेंड्स दिल्ली पुलिस की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें हेड कांस्टेबल के पदों के लिए वैकेंसी निकल कर आई है, जिसके अंदर आप ये देख सकते हैं असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर और प्रिंटर का ऑपरेटर के पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके अंदर आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन रहेगी। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं 28 दिसंबर 2019 से। ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी 27/1/2020 तक आप आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड्स आवेदन करने के लिए विभाग की ये वेबसाइट है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप इसके ऊपर आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस, इसके लिए आप मेल और फीमेल दोनों तरह के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों जो ये वैकेंसी है, जो असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर और प्रिंटर के पदों, प्रिंटर ऑपरेटर के पदों की वैकेंसी है, जिसमें हेड कांस्टेबल रैंक से आपको भर्ती किया जाएगा। ग्रुप सी की वैकेंसी है। दोस्तों इसके अंदर वेतन आपको लेवल 4 का दिया जाएगा, जो कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ आपको वेतन दिया जाएगा। साथ में जो गवर्नमेंट के जो भी भत्ते हैं वो पूरे आपको दिए जाएंगे। दोस्तों पोस्टों की डिटेल इस प्रकार से है। हेड कांस्टेबल ए डब्ल्यू ओ और टी पी ओ के पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इसमें दो तरह की भर्ती है, जिसमें एक ओपन भर्ती और एक डिपार्टमेंटली भर्ती, जिसके अंदर दिल्ली पुलिस के जो उम्मीदवार हैं वो आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों मेल कैंडिडेट्स के लिए ओपन भर्ती, जिसके अंदर जनरल कैटेगरी के 134 पद हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए 40, ओ बी सी कैटेगरी के लिए 93, एस सी कैटेगरी के लिए 76, एस टी के लिए 49, इस प्रकार से टोटल 392 पदों के लिए आवेदन करना है मेल कैंडिडेट्स को। दोस्तों जो डिपार्टमेंटली वैकेंसी है उसके अंदर जनरल कैटेगरी के 15, ई डब्ल्यू एस 4, ओ बी सी 10, एस सी 8, एस टी 6, टोटल 43 पदों के लिए आवेदन करना है। ये 43 पदों के लिए डिपार्टमेंट से आवेदन किए जाएंगे। दोस्तों वैसे ही फीमेल कैंडिडेट भी दो तरह के से हैं, ओपन और डिपार्टमेंटली। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ओपन 67, जनरल कैटेगरी 19 E W S, O B C के लिए 45, एस सी के लिए 38, एस टी के लिए 24, टोटल 193 पदों के लिए आवेदन करना है। और जो डिपार्टमेंटली वैकेंसी है वो जनरल कैटेगरी के लिए सात, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए दो, ओबीसी कैटेगरी के लिए पाँच, एससी कैटेगरी के लिए चार, एसटी के लिए तीन और टोटल इक्कीस पद हैं। इसी प्रकार से दोस्तों टोटल छः सौ उनचास पदों के लिए आपको आवेदन करना बहुत बड़ी वैकेंसी है दोस्तों, आप पूरी तरह से इसकी तैयारी करें। दोस्तों वेतन आप यहाँ से देख सकते हैं पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ आपको वेतन दिया जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ से आप उम्मीदवारों की एज लिमिट देख सकते हैं। दिनांक 1 जुलाई 2019 को मिनिमम आयु 18 साल और मैक्सिमम आयु 27 साल तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं, जिसमें गवर्नमेंट के रूल के आधार पर कैटेगरी वाइज छूट दी जाएगी, जिसमें आप यहाँ से देख सकते हैं ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट इसमें 30 साल तक के आवेदन कर सकते हैं और एससी एसटी कैंडिडेट्स 32 साल तक के आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों जो विडो विधवा औरत हैं वो 38 साल, 40 साल और 35 साल, यानी जनरल कैटेगरी की विधवा औरत 35 साल तक आवेदन कर सकती है, ओबीसी की 38 साल और एससी एसटी की विधवा औरत 40 साल तक की एज तक आवेदन कर सकती हैं। दोस्तों इसमें स्पोर्ट्स पर्सन को भी इसमें एज लिमिट में छूट दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं स्पोर्ट्स पर्सन 32 साल तक के आवेदन कर सकते हैं, जिसमें जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी सैंतीस साल, एससी एसटी कैटेगरी इसमें एससी एससी कैटेगरी इसमें सैंतीस साल तक और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के उम्मीदवार बत्तीस साल तक आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से आप उम्मीदवारों की एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10+2 उम्मीदवार इसमें आवेदन कर सकते हैं, या फिर जिनके पास नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जिन उम्मीदवारों के पास है वो उम्मीदवार भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीदवारों को इसमें टाइपिंग का ज्ञान भी होना चाहिए। आप यहाँ से देख सकते हैं इसमें बताया कि इंग्लिश वर्ड्स एक हज़ार पर पंद्रह मिनट, यानी पंद्रह मिनट के अंदर अगर आप इंग्लिश के एक हज़ार वर्ड्स टाइपिंग कर सकते हैं तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। दोस्तों एप्लीकेशन जो आप ओनली फॉर इसके अंदर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जो विभाग की वेबसाइट है इसके ऊपर जाकर ओनली फॉर आप इसके अंदर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों को इसके अंदर सौ रुपये आवेदन फीस देनी होगी, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के उम्मीदवार हैं, सभी के लिए सौ रुपये आवेदन फीस लागू है। दोस्तों अभी इसके बारे में फुल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया, जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा मैं आपको एक बार फिर से इसके बारे में अच्छे से एक नई वीडियो के साथ बताने वाला हूं, इसलिए हमारे साथ आप शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। साथ के साथ ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आप देख सके हर एक सरकारी नौकरी की ताज़ा अपडेट सबसे पहले। धन्यवाद दोस्तों।